नमस्कार, टीवी हंड्रेड देख रहे हैं आप। आपको बता दें दोस्तों, लगातार खबरों में हम बने हुए हैं, लेकिन कभी-कभी हम आपको ऐसे लोगों से भी मिलाने का काम करते हैं जो समाज के लिए सही मायनों में वो मोटिवेशन का काम करते हैं, समाज के लिए, समाज को प्रेरित करने का काम करते हैं और हम उनसे खास मुलाकात के तौर पर एक स्टोरी करते हैं। इसी बीच आज हमारे साथ आमतौर पे आप या किसी डॉक्टर को देखते होंगे या किसी आप किसी एक प्रोफेशन से जुड़े हुए लोगों से मिलते होंगे, लेकिन आज हम आपसे जिनकी मुलाकात करा रहे हैं वो एक डॉक्टर आई स्पेशलिस्ट के साथ साथ वो प्रोड्यूसर भी हैं, एक्टर भी हैं, बहुत सारी शॉर्ट फिल्में, फिल्में, नाटक में भी काम कर चुके हैं और एक्टर, प्रोड्यूसर हैं और डॉक्टर भी हैं। आज हमारी इनसे मुलाकात हो रही है, सीधे तौर पर आपको मिलाते हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब, आपको मैं डॉक्टर कहूं या एक्टर कहूं या प्रोड्यूसर कहूं, इसी से आप अपना परिचय शुरू करिए।
आ, मेरा नाम हेमेंद्र शर्मा है और मैं पेशे से आई स्पेशलिस्ट हूँ, मगर क्योंकि कुछ शौक़ के चलते या लाइफ में आपको कुछ ना कुछ अलग करना होता है, तो इसलिए हमने आ, इस विधा में भी कदम रखा जिससे समाज के लिए हम कोई संदेश दे सकें।
आ, कहीं ना कहीं सर, कैसे ये शुरुआत हुई ये जानना चाहेंगे, क्योंकि आप सही मायनों में डॉक्टर रहे हैं इस फील्ड में, चूंकि जैसा आपने कहा पैशन, तो पैशन को देखते हुए और पेशे को देखते हुए कैसे दोनों का सर मिलाव हुआ, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। मेरे बचपन के मित्र हैं डॉक्टर आलोक प्रकाश, जो डबल पी एच डी हैं और बड़े बहुत बड़े शिक्षाविद हैं। उनकी बयालीस बुकें अभी तक आ चुकी हैं। उनकी बहुत सारी स्टोरीज़ थी, तो उनका मन था कि जो हमने स्टोरीज़ लिखी हैं इससे समाज को एक संदेश दिया जाए। तो उन्होंने मेरे से चर्चा की इसके बारे में, तो बोला कि भाई इतनी सारी स्टोरीज़ हैं तो आप इन पर कुछ करिए। तो फिर हमने डॉक्टर आलोक प्रकाश के मार्गदर्शन में एक कंपनी बनाई, राइट क्लिक प्रोडक्शन। उसी के माध्यम से हमने पांच शॉर्ट फिल्में बनाई हैं जिनमें समाज के लिए, छोटे बच्चों के लिए बहुत सारे संदेश हैं, अपनी मातृभाषा हिंदी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारे संदेश हैं। तो वो पिक्चरें हमारी कई प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध हैं। तो जब छोटी पिक्चर आप बनाते हो तो धीरे धीरे चीज़ें आप सीख जाते हो, तो उससे हौसला बढ़ा। तो फिर डॉक्टर आलोक प्रकाश ने कहा कि यार अब एक कोविड, ड्यूरिंग कोविड सब लोग खाली थे कि ओ टी टी पे हमने देखा कि चारों तरफ एक वॉयलेंस, सेक्स और उस टाइप के कंटेंट भरे पड़े थे। तो जो एक प्रबुद्ध वर्ग का दर्शक है जिसको कुछ एक अलग हटके आ, कुछ चाहिए, तो एक बड़ी ही आ, अच्छी स्टोरी जिसमें एक दर्शन शास्त्र और एक आ, दो साधुओं की स्टोरी का एक मिलन है, तो वो स्टोरी सेलेक्ट की। तो उसके ऊपर हमने एक फीचर film बनाई जिसमें मध्य प्रदेश टूरिज्म भी हमारा पार्टनर है।
अच्छा अच्छा डॉक्टर साहब, अभी हाल में ही आपकी कल भी कोई film लॉन्च हुई है और who am आई, तो इसके बारे में भी थोड़ा हमारे दर्शकों को बताइए।
ये एक संस्कृत नॉवल है, अशोक जमनानी द्वारा लिखित, बड़े रिनाउंड लेखक हैं। उसका नाम था को अहम, संस्कृत नेम था, मगर वो टाइटल हमें मिला नहीं तो सरकार ने हमें टाइटल दिया who am आई. तो एक दो युवा एक युवा और एक बुजुर्ग साधु की कहानी है। एक ऐसा युवा जो अपने गुरु की तलाश में और एक साधु जो नर्मदा जी की परिक्रमा कर रहा है, मगर उसको अभी तक अपने गुरु की तलाश उसकी पूरी नहीं हुई है। तो ये इन दोनों का द्वंद्व चलता रहता है। और साथ में फिर जो युवा साधु है उसके कॉलेज की और उसकी युवावस्था की भी कुछ अंतर्द्वंद की स्टोरी इसमें है। तो कल जियो सिनेमा पे ये रात को लॉन्च हुई है और सभी दर्शकों के लिए ये उपलब्ध है जियो सिनेमा पे।
जी, अंतिम में सर एक सवाल और आपसे पूछना चाहेंगे। आमतौर पे डॉक्टरों को धरती का भगवान कहा जाता है, लेकिन उसको थोड़ा सा सर, एक तरफ तो आप धरती के भगवान हैं, लेकिन अगर आप फिल्मों की बात करें तो उस प्रोफेशन में आप अपने आप को क्या मानते हैं? एक तरफ आप भगवान हैं धरती के क्योंकि डॉक्टर हैं, चिकित्सा चिकित्सक हैं, लेकिन दूसरी तरफ फिल्मों की दुनिया में आपको किस नाम से और आपका क्या परिचय है, वो भी थोड़ा सा बताइए।
देखिए, जो आपने ये तो बहुत बड़ी बात की डॉक्टरों के लिए कि डॉक्टरों को धरती का भगवान कहा जाता है, तो मैं तो समझता हूँ हर प्रोफेशन में जो लोग हैं अगर वो अपने प्रोफेशन को ईमानदारी के साथ निभाएंगे और अच्छा काम करेंगे तो वो भी एक समाज में एक उच्च दर्जे के अधिकारी हैं। और फिल्मों में हम ये कोशिश कर रहे हैं कि कुछ न कुछ फिल्मों के माध्यम से एक सकारात्मक संदेश युवा वर्ग को और ख़ास तौर से छोटे बच्चों को ऐसा संदेश दिया जाए कि जिससे उनके जीवन में होने वाली कुछ जटिल परिस्थितियाँ एक सिंपल सिचुएशन में बदल जाए।
और क्या कुछ आप कहना चाहेंगे सर हमारे दर्शकों के लिए, देशवासियों के लिए, दिल्ली वासियों के लिए?
मैं सबको आज की डेट में ये कहना चाहता हूँ कि बाहर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, तो पॉल्यूशन से अपनी आंखों को बचा के रखें। जब तक ज़रूरत ना हो तब से तब तक घर से बाहर ना जाएं। और अगर घर पे आप बोर हो रहे हैं तो जियो सिनेमा पे हमारी अभी film आई है who am i, बैठ के देखें पूरे परिवार के साथ, तो मुझे लगता है कि वो आपको एक सकारात्मक एक संदेश देगी।
तो दोस्तों, लगातार लोगों को दिखाने के तौर पर हम आपको दिखाते रहे हैं और आज हमारी खास स्टोरी, खास मुलाकात में हेमेंद्र शर्मा जी, जो कि एक डॉक्टर भी हैं, एक प्रोड्यूसर भी हैं और एक एक्टर भी हैं, उनसे हमने आपको सीधे तौर पर आपकी मुलाकात कराई। दिल्ली से कैमरा पर्सन कमल के साथ रजा की खास रिपोर्ट।